नमस्कार प्रियाग एक्ष्प्रस टूज में आपका स्वागत है आज की खबर दहेश को लेकर पती नेकी पतनी से मारपीट, मामला पहुचा रिवां के स्पी कार्याल है लगाए न्याय की गुहार खबर मद्यपदेश के रिवा जिले के गुर्थाना चेतर से है जहां दहेश को लेकर पती द्वारा मारपीट की घटना शामने आई है वहीं पीडित महिला ने अपने बच्चों के साथ रिवा एस पी कार्याले में न्याय की गुहार लगाई है पीडित महिला द्वारा मीडिया से बताया गया है कि उसके पती द्वारा उसे आय दीन दहेश की मांग की जा रही है और पीडित सहीद उसके बच्चों के साथ मारपीट की जा रही है विडित महिला ने आरोप लगाया है कि लाठी रंडों से बार बार उसके साथ मारपीट की जा रही है उसकी शिकायत गुड़ थाने में की गई लेकिन थाने में कोई कारवाही ना होनी के कारण महिला ने रीवा के SP आफिस में अपने बच्चों के साथ शिकायत दर्श करवाई प्रियाग एक्षपिस ने उससे रीवा से रुहित पाटिल की खास रिपोर्ट मेरे शोहर है हस्बेंट कहा रहने वाले गुड़ के मैं थाना में की थी कोई कारवाही नहीं हुई है और वहां मेडिकल के लिए भी बोलो तो बोलते हैं मेडिकल यहां नहीं होगा बंद हो गया है कब से प्रतार निक कर रहे हैं अप्ते तो 2014 से नहीं हुई है कोई सुनता ही नहीं है अब भी नहीं मैं आई तो यहीं हूँ लेकिन चाहती मेरी सुने वह भी अब बहुत मारते में बच्चों को भी मारा है उनने बस ऐसी चोटी चोटी बात को लेकर के बहुत मारते हैं प्रतार नहीं है उनका मोहमद यूसुफ अंसारी वह बुड़ी मारते हैं हम क्या चाहते हैं हमको नहीं पता लेकिन वो मेरे को जान से मारने की भी धंकी दी है उन्हेंने टांगी तक मारी है यहां तक कि मिटिक तेल डालके जलाने की भी कोशिस की है उनने अब बोलते हैं क कि क्याना पैसा दो मेरे को मेरे को पचास अजार रुपे पैसा चाहिए अपने बाप से पैसा लेकि आओ हाँ देहेच की मांग करते हैं